अब अगला जो हमारा टॉपिक है वो है जनांकिकीय संक्रमण। लगाना बहुत अजीब सा, टेंशन बढ़ गई ना, पता नहीं क्या टॉपिक है, कितना मुश्किल है भाई। इंग्लिश में होगा डेमोग्राफिक ट्रांजिशन। नाम नाम खतरनाक है, है कुछ नहीं। जनांकिकी का मतलब है जनसंख्या यानी आदमी, संक्रमण का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह जाना, यही तो अब तक पढ़ रहे थे। डेमोग्राफिक मतलब वही जनसंख्या, ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है, जब एक चीज़ को छोड़ के दूसरी में जाए। और टिकटॉक पे भी आपने देखा होगा ट्रांजिशन वीडियो बनाते हो, कपड़े बदलते थे ऐसे कर करके, ठीक है। तो ट्रांजिशन का मतलब क्या है, चेंज करना। तो जब जनसंख्या चेंज होती है एक एरिया से दूसरे एरिया में तो वो क्या कहलाता है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, हिंदी में कहलाएगा जनांकिकीय संक्रमण। आपके एग्जाम में जब पूछते हैं जनांकिकीय संक्रमण तो आप पता नहीं सोचोगे क्या आ गया, पता नहीं भाई ये। तो मैंने आपके लिए सारी चीज़ें वो कवर करा दी हैं, जो भी आपकी बुक से या किसी भी चीज़ से इंपॉर्टेंट टॉपिक बन सकते थे, छोटी छोटी चीज़ जो आपकी किताब में है वो भी मैंने आपको सारी पढ़ा दी हैं। तो ये ऐसा ही टॉपिक है जनांकिकीय संक्रमण, आपसे पूछ सकते हैं बिल्कुल, ठीक है, बताओ जनांकिकीय संक्रमण क्या है। तो इसको सिंपल वर्ड में कर लेना, पहले अपने आप इसका आंसर कर दोगे, फिर आप जनांकिकीय मतलब जनता, संक्रमण मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना, ठीक है। तो इंग्लिश में डेमोग्राफिक यानी जनता, ट्रांजिशन मतलब वही एक जगह से दूसरी जगह जाना। तो जब लोग शिक्षा की तलाश में, स्वास्थ्य सुविधाओं की तलाश में, बेहतर अवसरों की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वो क्या कहलाता है, जनांकिकीय संक्रमण। जैसे कि एक गांव के लोग बेहतर सुविधाओं के लिए शहर में शिफ्ट हो रहे हैं आजकल। आपने देखा होगा कि खेती वाला एरिया छोड़ के लोग कहाँ पे पहुँच गए हैं, शहरों की तरफ, क्योंकि बेहतर सुविधाओं के लिए। औरों की छोड़ो, मैं आपको अपना ही एग्जाम्पल बताता हूँ। हमारे जो गांव में खेत वगैरह हैं, उस खेती वाले व्यवसाय को हमने छोड़कर एक नया ही व्यवसाय अपनाया है, शहरों में रहने लगे हैं, यहाँ पे टीचिंग करने लगे, इंस्टीट्यूट्स खोले, ठीक है, ये चीज़ सारी चीज़ें की। तो ऐसे ही क्या हो रहा है, एक ग्रामीण पॉपुलेशन का एक शहरी पॉपुलेशन में ट्रांजिशन हो रहा है, यानी चेंज हो रहा है, ठीक है। गांव से लोग शहरी चीज़ की ओर शिफ्ट हो रहे हैं क्योंकि अब आने वाले टाइम की डिमांड ही ऐसी है। समझ रहे हो आप चीज़ें। तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का मतलब है जनसंख्या का ही चेंज होना, जनसंख्या का बिल्कुल अलग चेंज हो जाना, किस वजह से, सुविधाओं की वजह से, बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ की वजह से। जब जनसंख्या एक जगह से दूसरी जगह चेंज होती है तो क्या कहलाता है, जनांकिकीय संक्रमण। अब अगला टॉपिक है हमारा माल्थस की थ्योरी। माल्थस नाम के एक आदमी हैं, उन्होंने एक थ्योरी दी है, बिल्कुल सिंपल से बताऊंगा आपको, बिल्कुल छोटी सी आपके बुक में एक ही लाइन दे रखी है इसकी, पर मैं आपको समझा रहा हूँ माल्थस की थ्योरी क्या थी। बिल्कुल सिंपली माल्थस ने ये कहा कि जो जनसंख्या है यानी जो पॉपुलेशन है वो कैसे बढ़ रही है, वो बढ़ रही है स्क्वायर में, मल्टीप्लाई हो रही है वो एक दो चार आठ सोलह बत्तीस ऐसे कर करके पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती जा रही है। और रिसोर्सेज जो है वो बढ़ रहे हैं कैसे, एक दो तीन चार ऐसे सिंपल तरीके से। तो जनसंख्या गुना होती जा रही है, वो दो गुना तीन गुना ऐसे डबल होती जा रही है, ठीक है। और रिसोर्सेज जो हैं वो कम बढ़ रहे हैं। इससे क्या होगा, हर 25 साल में जनसंख्या डबल हो जाएगी। ये माल्थस की थ्योरी है। सत्रह सौ अठानवे में 1798 में उन्होंने एक बुक लिखी थी प्रिंसिपल्स ऑफ पॉपुलेशन। उस बुक में उन्होंने एक थ्योरी दी है कि जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत स्लो बढ़ रहे हैं और जो जनसंख्या है वो बहुत स्पीड में रैपिड तरीके से बढ़ रही है। तो जनसंख्या कैसे बढ़ रही है, एक दो चार आठ सोलह बत्तीस ऐसे, और रिसोर्सेज कैसे बढ़ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे। तो रिसोर्सेज स्लो चल रहे हैं, जनसंख्या फास्ट चल रही है। तो आने वाले हर 25 साल में जनसंख्या डबल होती जाएगी, रिसोर्सेज कम होते जाएंगे। जब जनसंख्या डबल हो जाएगी, रिसोर्सेज कम हो जाएंगे, तो क्या होगा फिर, दिक्कत ही होगी। यही कह रहे हैं माल्थस कि इससे क्या हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए हमें पॉपुलेशन को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। ये थी सिंपल सी माल्थस की थ्योरी, समझ गए आप। रिसोर्सेज सिंपल तरीके से बढ़ रहे हैं, जनसंख्या मल्टीप्लाई हो रही है, सिंपल तरीके से नहीं बढ़ रही। हर 25 साल में डबल हो जाएगी, उससे रिसोर्सेज और कम होते चले जाएंगे। तो आने वाली पीढ़ियों को अगर हमें बचाना है तो हमें रिसोर्सेज को बचाना होगा। जैसे कि कोयल पेट्रोलियम अब ख़त्म होने वाले हैं, ज़्यादा नहीं बचे ये। अगर इनको ऐसे ही हम यूज़ करते रहे ना तो ज़्यादा सालों तक नहीं बच पाएंगे कोयल और पेट्रोलियम, ठीक है। तो इसीलिए आज आजकल आप देखते हो हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यूज़ कर रहे हैं और भी अदर फ्यूल्स का यूज़ करते हैं, सीएनजी है और भी बहुत सारे फ्यूल हम यूज़ करते हैं आजकल गाड़ियों को चलाने में। तो क्या हो रहा है, हम दूसरे ऑप्शंस पर जा रहे हैं क्योंकि हमें चीज़ें सेफ रखनी है, समझ गए। तो ये थी माल्थस की थ्योरी कि रिसोर्सेज एक दो तीन चार पाँच ऐसे बढ़ रहे हैं, जनसंख्या मल्टीप्लाई हो रही है एक दो चार आठ सोलह बत्तीस ऐसे बढ़ रही है। तो हमें रिसोर्सेज को बचाना होगा अपनी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए। क्लियर। अब एक आखिरी टॉपिक बचा है आपका, यही इसने जो सुझाव दिया है कि जनसंख्या को हमें कंट्रोल करना चाहिए ताकि दिक्कतें ना हो। तो जनसंख्या कंट्रोल करने के उपाय क्या-क्या हैं? सबसे पहला और सबसे मेन यही है कि परिवार नियोजन करो, यानी कि प्लानिंग के साथ बच्चे पैदा करो। ऐसे नहीं है कि पागलों की तरह लगे हुए हैं बच्चे ही पैदा करने, दस दस बच्चे हैं, बारह बारह बच्चे हैं। उससे क्या होगा, जितने जनसंख्या बढ़ेगी उससे रिसोर्सेज कम होते चले जाएंगे, तो इससे दिक्कत ही होगी, कुछ अच्छा नहीं होने वाला इससे। जितनी कम जनसंख्या होगी उतने ज़्यादा डेवलप होंगी कंट्रीज़। कुछ लोगों की सोच ये होती है कि जितनी जनसंख्या होगी, जितने मेरे बच्चे होंगे उतने ज़्यादा कमा के लाएंगे, और दस बच्चे हैं तो दस के दस कमाएंगे और बढ़िया होगी बात। ऐसा नहीं है, दस होंगे तो वो दस वो चीज़ों को यूज़ भी दस के तरीके से ही करेंगे। अगर एक होगा तो एक ही यूज़ करेगा उस चीज़ को, समझ रहे हो। आपका घर है, मान लो सौ गज का घर है, दस बच्चे पैदा कर लिए, दस दस गज मिला, क्या बच गया घर में, कुछ बचा?
ऐसे ही सारे रिसोर्सेज का यूज़ करेंगे वो, तो कुछ बचेगा नहीं बचेगा। इसका साफ एग्जाम्पल आप देख सकते हो, एशियन कंट्रीज़ में क्या हो रही है, दिक्कत हो रही है अब पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से रोज़गार कम हो रहे हैं। और जो यूरोप की कंट्रीज़ हैं, अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, उन कंट्रीज़ में जो है अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड चल रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन कम है। जब पॉपुलेशन कम होगी तो रिसोर्सेज का यूज़ वो अच्छे से कर पाएंगे। इसीलिए यहाँ के लोग भी अब माइग्रेट कर रहे हैं। आप अपने एरिया में भी देखते होंगे बहुत सारे बच्चे पढ़ने जाते हैं, कोई किसी नौकरी करने जाता है, तो यही तो रीज़न है उसका। तो हमें पॉपुलेशन को कंट्रोल करना होगा और उसका सबसे पहला तरीका है परिवार नियोजन, यानी कि फैमिली प्लानिंग। अच्छे से शादी के बाद प्लानिंग करके चलो भाई, हमें एक बच्चा पैदा करना है, दो बच्चे पैदा करने हैं, लाइन मत लगाना बच्चों की पहले के टाइम की तरह। पहले तो एजुकेशन नहीं थी, ठीक है, तो अब आपको एक दूसरा पॉइंट भी पता चल गया, एजुकेशन फैलाना। दूसरा तरीका क्या है, जागरूक करना या एजुकेट करना, लोगों को अवेयर करना, बताना कि जनसंख्या बढ़ने की क्या-क्या दिक्कत हो सकती है, महिलाओं को जागरूक करना। ये सारे क्या हैं, उपाय हैं जनसंख्या को रोकने के। फैमिली प्लानिंग करना यानी परिवार नियोजन करना, अवेयरनेस फैलाना, एजुकेशन फैलाना, लोगों को पढ़ाना लिखाना, ठीक है, ये सारे क्या हैं, ये तरीके हैं। उसके अलावा जो मेडिकल ट्रीटमेंट्स होते हैं, जैसे कि गर्भ निरोधक चीज़ों का यूज़ करो आप, ठीक है, शादी के बाद जो है ज़्यादा बच्चे पैदा मत करो, बहुत सारी दवाइयाँ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, उन चीज़ों का आप यूज़ करो, ठीक है, और क्या होगा उससे पॉपुलेशन कंट्रोल हो जाएगा। तो परिवार नियोजन करना चाहिए, अवेयरनेस फैलानी चाहिए, शिक्षा बढ़ानी चाहिए, महिलाओं को जागरूक करना चाहिए। स्टेरिलाइजेशन, तो स्टेरिलाइजेशन भी जो है वो भी एक तरीका है पॉपुलेशन को कंट्रोल करने का। तो ये मैंने आपको तरीके बताए हैं कुछ, इसमें से केवल कुछ ही तरीके अच्छे हैं, अगर उनको आप अपनाते हो तो अपने आप ही पॉपुलेशन कंट्रोल हो जाएगी। अबॉर्शन हुआ, स्टेरिलाइजेशन हुआ, ये अच्छे तरीके नहीं माने जाते, गलत तरीके माने जाते हैं पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के। अच्छे तरीके कौन से माने जाते हैं, गर्भ निरोधक का यूज़ करो, फैमिली प्लानिंग करके चलो और एजुकेशन फैलाओ, लोगों को जागरूक करो। ये तीन बातें अच्छी हैं। बाकी अबॉर्शन कराना, स्टेरिलाइजेशन कराना अच्छा नहीं है। अगर आप खुद पे कंट्रोल रखोगे तो जनसंख्या अपने आप ही कंट्रोल रहेगी। समझदारी के साथ फैमिली प्लानिंग करके जो है पॉपुलेशन को आगे बढ़ाओ, लोगों को अवेयर करो, यही है तरीका पॉपुलेशन को कंट्रोल करने का, ठीक है। तो हमें अपनी प्रकृति को बचाना है, ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि पॉपुलेशन बढ़ती रही तो दिक्कतें पैदा होती रहेंगी आगे भी। तो ये था हमारा कंप्लीट चैप्टर। इसमें जनसंख्या के बारे में हमने सब कुछ पढ़ लिया कि कैसी जनसंख्या कहाँ पे है, कैसे बसी हुई है, क्या-क्या उसके रीज़न है, कुछ एरिया में कम क्यों है, कुछ एरिया में ज़्यादा क्यों है और कैसे इसे कंट्रोल किया जा सकता है, माल्थस की थ्योरी क्या थी। अब हमने एक एक चीज़ इस चैप्टर की कवर कर ली है। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगी हैं तो वीडियोस को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि अगर आप बेल आइकन प्रेस करोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन जाएंगे हमारी वीडियोस के। मैंने आपको सारा सिलेबस कराया है हर सब्जेक्ट का, उन सारी वीडियोस के लिए आपको सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। आपको सारी वीडियोस इस चैनल पर मिलेंगी, ठीक है। अच्छे से बस आप क्या करना, पढ़ाई करना, पहले वीडियोस को एक बार देखा करो, ठीक है, समझा करो सिर्फ पहली बार में। दूसरी बार में अपने नोट्स बनाया करो और उन वीडियोस को देखने के बाद, नोट्स बनाने के बाद उन्हें बैठ के याद किया करो, ठीक है। और हैंड रिटन नोट्स बनाने की कोशिश किया करो, उससे क्या होगा, आपको लिखते लिखते ही चीज़ें याद हो जाएंगी। पहले तो मैं समझा ही रहा हूँ, साथ साथ याद हो रही हैं चीज़ें आपको, फिर आप जब इनको खुद अपने हाथ से लिखोगे तो बिल्कुल और अच्छे तरीके से याद हो जाएंगी। तो हम मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, आपको मेहनत करनी है खुद के लिए। मेहनत करो, अच्छे से पढ़ो और अब की बार एग्जाम्स पे अपने घर वालों को टॉप करके दिखाना, ठीक है। मैं आपको सारा सिलेबस करा दूंगा, बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों तक इसे शेयर ज़रूर करना, ठीक है। और अच्छे से मेहनत करना, दिल लगा के पढ़ाई करना। Thank you.
अगर आपको geography के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ geography नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.